नमस्कार, बोल्ड स्काईपर आपका स्वागत है योगासन के चौधवी ग्लास में आज हम जिससे आसन से दिन की शुरवात करने वाले हैं वो है उत्कटासन इस आसन को करने के लिए सबसे पहले समतल जगा पर सावधान की मुद्रा में खड़े हो जाएं आप अपनी सुविधानुसार दोनों पैर साथ में लगा कर या छे इंच की दूरी पर लगा कर रख सकते हैं अब अपने दोनों हाथों को कंधों के बराबर में जमीन के समान तर रख सामने की ओर रखें इसके बाद धीरे धीरे सास लेते हुए घुटनों को मोड कर इस सवस्था में बैठें जैसे कुर्सी पर बैठते हैं इस सवस्था में सास रोक कर अपनी शमता अनुसार रुकें अब सास छोड़ते हुए धीरे धीरे फिर से पहली अवस्था में खड़े हो जाएं आप चाहें तो इस आसन का अच्छे से अभ्यास होने के बाद अपनी एडी को उठा कर भी आसन कर सकते हैं हाथों को समनान तर रखने की जगा आप उपर भी उठा सकते हैं लीजे पूरा हो गया एक चक्र इस तरह अभ्यास के साथ अपनी शमता नुसार इस आसन के चक्र की संख्या बढ़ाते रहें बात करते हैं इस आसन से होने वाले फाइदों की यासन वैसे तो संपूर्ण शरीर के लिए बेहद लापकारी होता है पर खासतोर से यासन करने से पैरों को काफी फाइदा होता है पैर शक्तिशाली हो जाते हैं आईए बढ़ते हैं अब आज के दूसरे योगासन की तरफ जिसे की हम योग मुतरासन कहते हैं इस आसन को करने के लिए सबसे पहले टांगों को सामने फैला कर बिल्कुल सीधा बठें अब दाए घुटने को मोड कर पाउं को बाई जांग पर इस तरह रखें की एड़ी घुटनों के मूल से सटी हो अब बाई टांग को भी घुटनों से मोड कर पाउं को दाई जांग पर वैसे ही रखें जैसे पहले दाई पाउं को बाई पर रख चुके हो अब अपनी आखे बंद कर लें गहरी सांस लें और शरीर को ढीला छोड़ दें दोनों हाथों को पीट की तरफ पीछे ले जाएं और एक हाथ की कलाई को दूसरे हाथ से पकड़ लें सांस को धीरे धीरे बाहर की तरफ छोड़ते हुए आगे की तरफ इस तरह जुकें कि ललाट फर्श की तरफ हो शरीर को फिर से धीला छोड़ दें और सामान ने ठंग से सांस लें जितनी देर आसानी से संभव हो इसी मुद्रा में बने रहें इसके बाद सांस को अंदर की ओर खींशते हुए वापस पहले जैसी अवस्था में आ जाएं अब इस मुद्रा को पाओं को आपस मेदल बदल कर यानी बाएं की जगदाएं और दाएं की जगदाएं पैर को रख कर इस प्रक्रिया को दोराएं आईए बात करते हैं अब योग मुद्रासन से होने वाले फायदों की या आसन पेट की मास पेशियों की मसाज करता है इससे पेट के विभिन हिस्सों में होने वाली छोटी बड़ी बीमारियों का उपचार भी हो जाता है खासतोर से कबजियत और अपच के मामले में ये बेहद ही लाबकारी साबित होता है तो ये थे फायदे योग मुद्रासन के आईए बढ़ते हैं अब आज के तीसरे आसन की तरफ जिसे के हम सिंगासन के नाम से चानते हैं इस आसन को करने के लिए सबसे पहले अपने पैरों के पंजों को आपस में मिलाकर उस पर बैट जाएं फिर दाएं हाथ को दाएं घुटने पर तथा बाइं हाथ को बाइं घुटने पर रखें लंबी सास ले उसके बाद मुह द्वारा सास को छोड़ें अब गर्दन को सामने की ओर चुका कर ठोड़ी को गले के नीचे लगाएं अगर आपकी गर्दन में दर्ध हो तो बिना गर्दन चुकाए भी आप कर सकते हैं इसके बाद सास लेने और छोड़ने की क्लिया को दो से पाच बार करें दोनों आखों से इस तरह देखें कि दोनों आखों की नजर दोनों बोहों के बीश में हो इसके पाद अपने मूँ को खोलें और जीव उसी अवस्था में बाहर की तरफ निकालें मेरुदंड को विलकुल सीधा रखें कुछ देर इस अवस्था में रहने के बाद वापस अपनी पुर्व अवस्था में आ जाएं तो ये था सिंग आसन इस आसन से शरीर में आकसीजन वचेहरे में रक्त का संचार सही धंग से होता है जिसे आप चुस्त दुरुस्त रहते हैं इस आसन को करने से दिमागी शानती मिलती है और तनाव दूर होता है साथी साथ ये आसन करने से आवाज भी साफ होती है तो ये थे फायदे सिन्गासन के आज योगासन की चौदवी क्लास में हमने जुतिने भी आसन बताए आप इन आसन के बारे में कोई भी जानकारी अगर विस्तार से जानना चाते हैं तो आप हमारे चानल पर इन आसन की वीडियोज देख सकते हैं जिसमें हमने इस योगासन से जुड़ी समस्त जानकारी विस्तार से दी है। उमीद करते हैं योगासन की चौदधवी क्लास आपको बेहत पसंद आई होगी। कल फिर मिलेंगे योगासन की पंडरवी क्लास में नए योगासन के साथ। फिल्हाल बोल स्काई में पसितना ही